Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? आई होप आप लोग सब ठीक हैं और अपनी स्टडी को बेहतरीन तरीके से कवर अप कर रहे हैं। डिस्कशन जो रहेगा आज का वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। आज का डिस्कशन आपका कंबाइंड सेशन रहेगा इलेवंथ एंड ट्वेल्थ मई का। तो आइए डिस्कशन जो है हम लोग स्टार्ट करते हैं। डे से शुरुआत करेंगे जिसका नाम है international nurses day. International nurses day जो है हम एवरी ईयर ट्वेल्व मई को सेलिब्रेट करते हैं। यहाँ पे बर्थ एनिवर्सरी इस डे के चलते सेलिब्रेट की जाती है, जिनका नाम है फ्लोरेंस नाइटिंगेल, एक English scholar, reformer, statistician and founder of the modern nursing थे ये। तो इनको लेडी विद द लैब बोला जाता था। तो इन्हीं की ही बर्थ एनिवर्सरी पे हम इंटरनेशनल नर्सेज डे सेलिब्रेट करते हैं। और ये फाउंडर भी रही मॉडर्न नर्सिंग की एंड ब्रिटिश सोशल रिफॉर्मर रही एंड स्टैटिस्टिशियन रही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो थीम है इस डे की वो है nurses voice to lead, invest in nursing and respect rights to secure global health. देखिए नर्सेज की हम लोग बात करें तो कोविड की ड्यूरेशन में नर्सेज के द्वारा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया, लोगों की जानें बचाई गई। तो ये हमारी सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से नर्सेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हो जाती है अगर हम हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो। इसलिए हम जो है इसको इस साल जो है इंटरनेशनल नर्सेज डे बहुत ही ज़्यादा रिकॉग्नाइज़ कर रहे हैं। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते एक डे की ओर, यहाँ पे एक और डे की बात की जा रही है, नेशनल टेक्नोलॉजी डे। तो ऑब्जर्व किया जाता है इलेवेंथ मई को एवरी ईयर, यानी कि इसको कल के दिन सेलिब्रेट किया गया। तो यहाँ पे ऑनर इस डे के चलते जो हमारी कंट्री के साइंटिस्ट हैं, ठीक है, उनकी उनके द्वारा क्या क्या अचीवमेंट्स प्राप्त की गई हैं, तो उसी को ही यहाँ पे रिकॉग्नाइज़ किया जाता है। एंड इस डे को यानी कि कोमेमोरेट किया जाता है अचीवमेंट्स जो रही इंडिया के टेक्निकल एडवांसेस में लेके। और इलेवेंथ मई 1998 में हमारी कंट्री के द्वारा एक टेस्ट किया गया था न्यूक्लियर वेपन का, जिसको पोखरान यहाँ पे बोला गया, ठीक है, पोखरान न्यूक्लियर टेस्ट किया गया पोखरान राजस्थान में। यहाँ पे एपीजे अब्दुल कलाम उस टाइम साइंटिस्ट थे एंड उस दौरान जो थे अटल बिहारी वाजपेयी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया थे। और 1999 में कारगिल वॉर भी आपको देखने को मिली। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहाँ पे बात जो की जा रही है pre eminent crossing in Ayodhya. यहाँ पे अयोध्या में सिग्निफिकेंट क्रॉसिंग जो है यहाँ पे डेवलप की गई और उसका नाम रखा गया जो हमारी कंट्री के जिनको मेलोडी क्वीन बोला जाता है, legendary vocalist Bharat Ratna late Shri Shrimati Lata Mangeshkar ji. तो अयोध्या एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा इंस्ट्रक इंस्ट्रक्शंस दी गई है चीफ मिनिस्टर जी के द्वारा, योगी आदित्यनाथ जो हैं वहाँ के चीफ मिनिस्टर। और यहाँ पे जो क्रॉसिंग इन टेंपल है, टेंपल टाउन है, यहाँ पे जब एंटर करेंगे तो इनके जो इनके द्वारा गाए गए जो भजन वगैरह है वो यहाँ पे आपको सुनने को मिलेंगे। तो यहाँ पे जो चीज़ें हैं ये आपको क्लियर हुई होंगी कि क्यों यहाँ पे जो है लता मंगेशकर जी के नाम पे यहाँ पे इंस्ट्रक्ट किया गया, स्पेशली जो सिग्निफिकेंट क्रॉसिंग है टेंपल टाउन में, क्लियर। तो उनके नाम पे ये सारी चीज़ें रखी गई हैं। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अगर हम लोग उत्तर प्रदेश की बात करें तो अयोध्या उत्तर प्रदेश में है, तो उत्तर प्रदेश की आपको कैपिटल लखनऊ देखने को मिलती है और स्टेट बाउंड्रीज़ कौन कौन सी टच करती है उसको, वो है मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, उत्तराखंड और इंटरनेशनल बाउंड्री जो है वो नेपाल टच करती है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहाँ पे बात की जा रही है रोमेन रोलैंड बुक प्राइज 2022। अभी यहाँ पे ये किसको मिला है, बंगाली ट्रांसलेशन किया गया मैसूर सॉल्ट कॉन्टर एंक्विटी के द्वारा यहाँ पे रोमन रोलैंड बुक प्राइज जीता गया 2022 का। अवार्ड जो है इनको दिया गया मिस्टर त्रिरंजन चक्रवर्ती को। इनके द्वारा ये एक ट्रांसलेटर हैं एंड पत्र भारती इनके द्वारा पब्लिश किया गया फिफ्थ रोमन रोनेट प्राइज़ जो है, ठीक है, इनके, इनको ये प्राइज़ मिला गया फॉर दी बंगाली पब्लिकेशन के लिए। तो अवार्ड जो है बंगाली ट्रांसलेट किया गया बंगाल में फ्रेंच की जो नॉवल है मैडसॉट कॉन्ट्रे इक्विटी, तो ये मैडसॉट इन्वेस्टिगेशन भी बोला जाता है इसको, कॉन्टे इक्विटी का मतलब है इन्वेस्टिगेशन। तो अवार्ड सेरेमनी जो है ये ऑर्गेनाइज किसके द्वारा की गई, हमारी कंट्री में की गई फ्रेंच इंस्टीट्यूट के द्वारा। और मैडसॉट कॉन्ट्रे कॉन्ट्रे इक्विटी जो है डेप्ट नॉवल है of Algerian writer and journalist Kamel Daoud के द्वारा ये लिखी गई है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। उसके अलावा देखिए कि जिनको ये अवार्ड मिला है और ये पब्लिश किया गया 2017 में, इनको जिनको ये अवार्ड से नवाजा गया है, ठीक है, जिनके द्वारा ये प्राइज़ रिसीव किया जाएगा, तो उनको पेरिस बुक फेयर 2023 में सीधी इस इसकी टिकट दी जाएगी, ठीक है, वहाँ पे जाने के लिए। तो ये इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ पे finish translation French title into any Indian language including India, तो इंक्लूडिंग इंग्लिश, क्लियर। तो यहाँ पे रोमन रोलैंड प्राइज़ जो है 2017 में पब्लिश किया गया, क्लियर। यहाँ पे बात की जा रही है लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि आपको स्कीम्स के बारे में पूछा जा सकता है कि ये कौन सी स्टेट की स्कीम है, कौन सी स्टेट के द्वारा लॉन्च की गई है। तो लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 जो है ये मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा भी ये लॉन्च की गई है। इसका 2.0 यानी कि इसका सेकंड फेज देखने को मिल रहा है। तो मध्य प्रदेश चीफ मिनिस्टर जो है शिव शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा ये सेकंड फेज इसका लाडली लक्ष्मी स्कीम का लॉन्च किया गया है। यहाँ पे बेसिकली मोटिव क्या है, एम क्या है कि एनकरेज करना गर्ल चाइल्ड को कि वो हायर एजुकेशन को प्राप्त कर सके और अपने सेल्फ डिपेंड बन सके। एंड स्कीम जो है ये इम्प्लीमेंट की गई है गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश के द्वारा 2007 में इसको लॉन्च किया गया था। और एनहेंस करने की बात की गई क्योंकि economic and educational status status जो है वो गर्ल्स को यहाँ पे दिया जाए और अदर फाइनेंशियल यहाँ पे असिस्टेंस प्रोवाइड करवाया जाए गर्ल को उनके बर्थ से लेके उनकी मैरिज तक इंस्टॉलमेंट्स में ये गवर्नमेंट के द्वारा पैसे दिए जाएंगे। बट फैमिली जो है गर्ल चाइल्ड की वो परमानेंट रेजिडेंट होनी चाहिए मध्य प्रदेश की और बिलो पॉवर्टी लाइन में उनकी फैमिली होनी चाहिए और वो इनकम टैक्स जो है वो पे नहीं करती होनी चाहिए, ऐसे कंडीशंस रखी गई है जो क्राइटेरियाज हैं इस स्कीम को लेके। तो मैक्सिमम टू डॉटर्स जिसकी होंगी तो इसको रजिस्टर किया जाएगा उनको स्कीम्स के अंडर। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अगर मध्य प्रदेश की हम लोग बात करें तो मध्य प्रदेश आपको यहाँ पे सिचुएटेड देखने को मिलेगी इसकी लोकेशन। तो उत्तर प्रदेश टच करती है इसको state boundary, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Gujarat and also Rajasthan. तो यहाँ पे जो कैपिटल है मध्य प्रदेश की वो भोपाल है, लार्जेस्ट सिटी इंदौर है। इसके अलावा इसके गवर्नर है मध्य प्रदेश के Mangubhai C Patel, chief minister Shivraj Singh Chouhan. Legislature की बात करें तो यूनिकैमरलिज्म है। पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें तो लोकसभा की ट्वेंटी नाइन सीट्स हैं, राज्यसभा की इलेवन सीट्स हैं। हाई कोर्ट देखें तो इसका जुरिडिक्शन जो है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट जबलपुर में है। एरिया के हिसाब से रैंक जो है इसका सेकंड है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। यहाँ पे बात की जा रही है world oldest chess grand master की। वर्ल्ड ओल्डेस्ट यानी कि बहुत ज़्यादा एज थी इनकी, यानी कि हंड्रेड तक इनकी एज थी, जिनको world oldest chess grand master बोला जाता है। तो ये रशिया से थे, रशियन चेस ग्रैंड मास्टर थे, जिनका नाम था यूरी यूरी एवरबैक। तो इनकी हाल ही में ही अभी डेथ हुई है हंड्रेड ईयर की एज में। इनके द्वारा बहुत सारे वर्ल्ड चैम्पियंस को ट्रेन किया गया और लास्ट सर्वाइविंग पार्टिसिपेंट जो था इनका ग्रेट कंपटीशन, यानी कि इनके द्वारा एक हिस्ट्री दर्ज की गई है। और इसके अलावा बात करें तो इनके द्वारा मॉस्को चैम्पियनशिप जीता गया 1949 में और ग्रैंड मास्टर टाइटल इनको दिया गया 1952 में। 1954 में इनके द्वारा यानी कि यूएसएसआर में बिकेम दी चैम्पियन ये बने एंड ऑल्सो चेयर किया गया इनके द्वारा chess federation of the USSR, जिसको आज के टाइम में हम रशिया बोलते हैं। तो 1972 से 1977 तक इन इनके द्वारा चेस फेडरेशन का एज ए चेयरपर्सन जो है वो सर्व किया गया। क्लियर? तो ये थे इंपॉर्टेंट Current Affairs के सेशन। तो अगर आपके जो टॉपिक्स बचे हैं वो आने वाले जो लेक्चर्स हैं उसमें मैं कवर अप कर लूँगी। तो पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching my video. जय हिंद।